So hello dosto, welcome back to another earning video. दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Pay के बारे में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Google Pay से घर बैठे अर्निंग करने वाले हो। जो मैं आपको तरीका बताने वाला हूं उससे आप एटलीस्ट एक हजार रुपये पर डे का अर्न कर लोगे। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर वॉच करना। इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आपको Google Pay पे अपना अकाउंट बनाना है, कैसे बैंक अकाउंट ऐड करना है और कैसे Google Pay से पैसे अर्न करना है। देखो यार, जनरेशन चेंज हो रहा है। आज से चार पांच साल पहले तरीका कुछ अलग था और आज तरीका कुछ अलग होगा। तो गाइस सबसे पहले तो आपको Google Pay को वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना है। अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Google Pay को डाउनलोड करते हो तो आपको इक्कीस रुपए से दो सौ एक रुपए तक का साइन अप बोनस मिल जाएगा, वो भी इंस्टेंट आपके बैंक अकाउंट में। अगर आपका ऑलरेडी से Google Pay पे अकाउंट है तो आप इस वीडियो को इस टाइम स्टाम्प पे स्किप कर सकते हो। अगर आपको शुरू से सब कुछ स्टेप बाय स्टेप सीखना है तो इस वीडियो को थोड़ा भी मिस मत करना। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ Google Pay को। तो Google Pay को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको ओपन कर लेना है और यहाँ से आपको मोबाइल नंबर डालने के लिए बोला जाएगा, तो आपको यहाँ पे वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि बैंक अकाउंट से लिंक हो। तो यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी चूज कर लेना है। तो यहाँ पे देखो मैं अपना ईमेल आईडी चूज कर लेता हूँ और यहाँ से एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो यहाँ से देखो आपके मोबाइल नंबर पर अब एक ओटीपी आएगा और ये ऑटोमेटिक ओटीपी ले लेता है। तो यहाँ से देखो हमारा Google Pay पे अकाउंट बन गया। तो अब हमें करना क्या है कि सबसे पहले आपको Google Pay पे अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है, जिससे कि आप Google Pay से पैसे अर्न कर सको। आपको बैंक अकाउंट कैसे ऐड करना है, आपको अपना सिंपली एटीएम कार्ड ले लेना है ताकि आप अपना जो भी डिटेल मांगे वो फिल कर सको। तो यहाँ पे हम अपना एटीएम कार्ड ले लिए हैं। अब यहाँ से हम ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखो सबसे ऊपर ही ऐड बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ जाएगा। हम यहाँ से भी ऐड बैंक अकाउंट कर सकते हैं या फिर नीचे आने के बाद यहाँ से भी बैंक अकाउंट नीचे से भी कर सकते हैं ऐड। यहाँ से चेक बैलेंस दिख रहा है, इस पे क्लिक करने के बाद इस यहाँ से भी अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से सिंपली ऊपर आ रहा है ऐड बैंक अकाउंट का यहाँ पे ऑप्शन, तो यहाँ से हम ऐड बैंक अकाउंट पे क्लिक कर देंगे। जो भी अर्निंग होगा ऐड बैंक अकाउंट करने के बाद ही अर्निंग शुरू होने वाला है Google Pay से। तो यहाँ पे मेक श्योर कर लो कि आप अपना बैंक अकाउंट ऐड कर रहे हो, तभी आप Google Pay को यूज कर पाओगे। तो यहाँ से जो भी आपका बैंक हो यहाँ से आप चूज कर लो या फिर आप अपने बैंक को यहाँ से सर्च भी कर सकते हो। तो मेरा बैंक अकाउंट यूनियन बैंक में है, तो यहाँ से मैं यूनियन बैंक सर्च कर लेता हूँ और यहाँ से सिंपली यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। तो देखो यहाँ से मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अलाउ पे क्लिक करना है और यहाँ से फिर से अलाउ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखो एक ए, आ, एसएमएस भेजेगा आपके बैंक अकाउंट में कंफर्म करने के लिए कि क्या आपके बैंक इस मोबाइल नंबर से कोई बैंक अकाउंट ऐड है या फिर नहीं। तो यहाँ पे देखो फाइंडिंग बैंक अकाउंट हो रहा है और यहाँ पे फाइंड कर चुका है। तो हमारा ये वाला अकाउंट इस नंबर से लिंक है, तो यहाँ से हमें स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ से हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखो इंटर कार्ड डिटेल आ गया। अब हमें कार्ड का डिटेल यहाँ पे फिल करना है। तो देखो हम कार्ड ले चुके हैं, अपना एटीएम कार्ड लेके यहाँ पे बैठे हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है सिक्स डिजिट एटीएम कार्ड, तो यहाँ से सिक्स डिजिट हमें इंटर कर देना है। तो ये रहा हमारा एटीएम कार्ड, यहाँ से सिक्स डिजिट हम इंटर कर देंगे। अब अब यहाँ से एक्सपायरी डेट पूछा जा रहा है, तो आपके यहाँ पे एक्सपायरी डेट मिल जाएगा, तो इसको आपको इंटर कर देना है। तो यहाँ से बारह और हम यहाँ से कर देते हैं इंटर। तो ये सब डालने के बाद कार्ड का डिटेल यहाँ से हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से क्रिएट Upi पिन का ऑप्शन आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे आ रहा है क्रिएट Upi पिन, तो यहाँ से हम नीचे क्रिएट Upi पिन यहाँ से क्रिएट पिन करेंगे। तो देखो यहाँ से गेटिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम Upi, तो ये हो रहा है। और यहाँ से फिर से आपके फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा, तो उस ओटीपी को आपको डाल देना है। तो यहाँ से ओटीपी डालने के बाद यहाँ से हम टिक करेंगे। तो ओटीपी हम डाल दिए हैं और यहाँ से enter four digit ATM pin, हमें एटीएम पिन पूछा जा रहा है, जो भी आपका एटीएम पिन हो उसको आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो यहाँ से हम अपना एटीएम पिन डाल देते हैं। एटीएम पिन डालने के बाद यहाँ से हमें टिक पे क्लिक करना है और यहाँ से हमें एक Upi पिन यहाँ से सेलेक्ट करने कर लेना है, बना लेना है। तो यहाँ से आप कोई भी चार डिजिट का पिन यहाँ पे आप बना सकते हो। तो जैसे मैं कोई भी यहाँ पे डाल देता हूँ नॉर्मली, यहाँ से मैं डाल दिया हूँ और यहाँ से फिर से टिक करता हूँ और फिर से वही आपको पिन डाल देना है जो आपने पहले डाला था। तो यहाँ से मैं फिर से डाल देता हूँ और यहाँ से हमें फिर से टिक कर देना अपना पिन बनाने के बाद। तो पिन बनाने के बाद एडिंग बैंक अकाउंट हो रहा है। तो यहाँ पे देखो, तो गाइज बैंक अकाउंट ऐड करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ रहा था, यहाँ पे अभी बैंक अकाउंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पे जब हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे नीचे आने के बाद व्यू अकाउंट बैलेंस, यहाँ पे हमारा ऑलरेडी से बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। अब जैसे हम अपना Upi पिन डालेंगे तो यहाँ से हमारा अकाउंट ओपन हो जाएगा, यहाँ से हम अपना बैलेंस चेक कर पाएंगे। तो अभी मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको Google Pay से पैसे अर्न करना है। Google Pay से आप मल्टीपल तरीकों से अर्निंग कर सकते हो। लाइक Google Pay आपको स्क्रैच कार्ड देता है, अगर आप किसी को पेमेंट करते हो तब भी आपको अर्निंग होती है। गाइस Google Pay आपको किसी को पेमेंट करने के बाद स्क्रैच कार्ड देता है और स्क्रैच कार्ड यहाँ पे आपका शो होता है। देखो यहाँ पे रिवार्ड्स वाले ऑप्शन पे शो होता है और यहाँ पे देखो मेरे पास ऑलरेडी से दो स्क्रैच कार्ड है और यहाँ पे ये सब स्क्रैच कार्ड एक्सपायर हो चुका है क्योंकि मैंने इन सबको स्क्रैच नहीं किया। तो यहाँ से स्क्रैच करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो अभी ओपन हो रहा है स्क्रैच कार्ड और यहाँ पे इसमें चार हमें ऑफर मिले हैं। तो वैसे ही मैं सेकंड को स्क्रैच करता हूँ। तो देखो इसको स्क्रैच करने के बाद 600 का वाउचर मिला है कोटक क्रेडिट कार्ड पे।
इसको चाहो तो मैं यहाँ से रिडीम भी कर सकता हूँ। 600 का वाउचर मिल जाएगा कोटक क्रेडिट कार्ड पे। तो यहाँ से इस तरीके से आपको स्क्रैच कार्ड मिलता है और इन सब स्क्रैच कार्ड में आपका पैसा भी निकलता है जो कि डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में Google Pay ट्रांसफर कर देता है। तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आपको स्क्रैच कार्ड मिलता है। आप किसी को यहाँ से पेमेंट करते हो या फिर अपना मोबाइल रिचार्ज करते हो तब भी आपको स्क्रैच कार्ड मिलता है। तो Google Pay से सबसे तगड़ी अर्निंग की बात करें तो सबसे तगड़ी अर्निंग Google Pay को रेफर करके होती है। तो यहाँ से आप नीचे जैसे ही नीचे जाते हो तो यहाँ पे देखो आपको एक रेफरल का ऑप्शन मिलता है, इस पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे अभी पर रेफर यहाँ पे Google Pay दो सौ एक रुपये दे रहा है। अगर आप एक बंदे को रेफर करते हो तो दो सौ एक रुपये मिल जाएगा। अगर आप वही दिन में सिर्फ दो बंदों को रेफर कर देते हो तो आपको चार सौ दो रुपये मिल जाएगा और आपको विड्रॉ कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ जाता है। आपको रेफर कैसे करना है, आपको बस यहाँ पे देखो शेयर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जिसको भी रेफर करना है यहाँ पे आ जाएगा, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक या फिर एसएमएस, कहीं से भी आप किसी को शेयर कर सकते हो। जैसे ही वो आपके लिंक पे क्लिक करके Google Pay में अपना अकाउंट बनाता है, अपना बैंक अकाउंट ऐड करके फर्स्ट ट्रांजेक्शन करता है तो आपको दो सौ रुपये, दो सौ एक रुपये मिल जाएंगे और जिसको आप रेफर किए हो उसको इक्कीस रुपये मिल जाएंगे। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है किसी को Google Pay को रेफर करना। अगर आप सिंपली दिन में दो या तीन बंदे को रेफर कर देते हो तो आप पाँच सौ से छह सौ रुपये ईजिली अर्न कर पाओगे। Google Pay में रेफर करने के बाद जैसे ही वो अपना अकाउंट बनाता है तो आपको फिर से इसी रिवॉर्ड वाले में जाना है और यहाँ पे एक स्क्रैच कार्ड मिलता है। उस स्क्रैच कार्ड को आप जैसे ही स्क्रैच करते हो तो उसमें आपका दो सौ एक रुपये निकल जाता है और वो दो सौ एक रुपये डायरेक्ट आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर देता है Google Pay. तो इन तरीकों से आप Google Pay से बहुत ही अच्छा पैसा अर्न कर सकते हो। और यहाँ पे आपको एक ऑफर्स का ऑप्शन मिलता है, इस पे आप जैसे क्लिक करते हो तो इसमें आपको बहुत सारे ऑफर मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे देखो hundred percent off on the use code zero five, यहाँ पे मनी व्यू में हंड्रेड परसेंट का ऑफ मिल रहा है और यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑफर्स मिल जाएंगे। इन सबको यूज करके भी आप अर्निंग कर सकते हो। तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे Google Pay में अकाउंट बनाते हैं और कैसे Google Pay से अर्निंग करते हैं। तो जल्दी से जाओ, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको Google Pay का लिंक दे रहा हूं, तो जल्दी से Google Pay में अपना अकाउंट बना लो और कोई फर्स्ट ट्रांजैक्शन कर लो। फिर आप किसी को जब भी रेफर करोगे तो आपको दो सौ एक रुपये मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताना। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ जरूर से लाइक कर देना और ऐसे वीडियोस के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks watching, जय हिंद, वंदे मातरम।